Hello everyone, myself doctor Vijay Kumar Vishwakarma और आज के लेक्चर में हम आपको केमिकल thermodynamics के बारे में बताएँगे। तो ये केमिकल thermodynamics का फर्स्ट लेक्चर है और ये बहुत ही बेसिक होने वाला है, जिसमें कि हम thermodynamics है क्या, System, सराउंडिंग, प्रॉपर्टीज और कुछ प्रोसेसेस के बारे में जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। आप सभी का हमारे चैनल chemvigyan पे स्वागत है और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है तो आप इसे सब्सक्राइब करें। देखो यहाँ पे दो चीज़ें हैं, जो thermodynamics है ये दो वर्ड से मिलके बना है, एक है थर्मोस एंड सेकंड है डायनेमिक्स। तो आप इलेवेंथ क्लास में इलेक्ट्रोस्टैटिक और इलेक्ट्रोडायनेमिक चैप्टर पढ़े होंगे। तो डायनेमिक्स का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ जो मूव कर रही हो, और थर्मस या थर्मोस मतलब टेम्परेचर से होता है। तो बेसिकली जो थर्मोडायनेमिक है, हम ये कह सकते हैं कि this is the flow of heat और टेम्परेचर। ठीक है, अब देखो हीट और टेम्परेचर दोनों दो चीजें हैं, लेकिन यहाँ पे अभी हम ये कंसीडर करके चलेंगे कि thermodynamics टेम्परेचर का फ्लो या हीट का फ्लो है बेसिकली। ठीक है, आगे के लेक्चर्स में जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि हीट क्या है और टेम्परेचर क्या है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं कि जो हमारा thermodynamics है ये बेसिकली दो पार्ट में डिवाइड होता है। Thermodynamics एक होता है जो हम पढ़ते हैं केमिकल thermodynamics, और दूसरा होता है स्टैटिकल thermodynamics, स्टैटिस्टिकल thermodynamics. ठीक है, तो हम यहाँ पे जो पढ़ते हैं वो बेसिकली केमिकल thermodynamics पढ़ते हैं। हायर क्लासेस में आप एमएससी वगैरह में आप पढ़ोगे स्टैटिकल thermodynamics, तो अभी मैं केवल केवल आपको केमिकल thermodynamics डिस्कस कर रहा हूँ। तो chemical thermodynamics basically bulk behaviour को डिनोट करता है, और स्टैटिकल thermodynamics की अगर बात करें तो ये मॉलिक्यूलर लेवल पे थर्मोडायनेमिक करेक्टर को बिहेव, उसके बिहेवियर को एक्सप्लेन करता है। तो ये है basic difference between chemical thermodynamics and statistical thermodynamics. Next देखो, it can not be applied to the individual atoms. क्यों? क्योंकि ये बल्क मैटर पे है या बल्क बिहेवियर को कर रहा है एक्सप्लेन। तो अगर हमें, अ, इंडिविजुअल एटम्स या मॉलिक्यूल की बात करनी है तो हमें कहाँ जाना पड़ेगा? स्टैटिकल thermodynamics में। तो ये हम हायर क्लासेस में पढ़ते हैं, तो अभी के लिए हम इसे छोड़ देते हैं। नेक्स्ट, जो thermodynamics है ये फिजिबिलिटी ऑफ केमिकल प्रोसेस को बताता है।
अब देखो यहाँ पे फिजिबिलिटी का मतलब क्या है कि वो प्रोसेस होगी कि नहीं होगी। जैसे हम कहते हैं कि अगर ए से बी रिएक्ट कराएँ तो हम किस बेसिस पे कह सकते हैं, तो हम यहाँ पे बेसिकली दो एक्सोथर्मिक और इंडोथर्मिक दो बेसिस पे हम कहते हैं कि प्रोसेस होगी या नहीं होगी। बट प्रोसेस कितना फास्ट होगी उसके रेट को ये नहीं बताता। रेट का मतलब हो गया कि प्रोसेस स्लो है या फास्ट है, इन दो चीजों को ये नहीं बताता, ठीक है। अब देखो, अब तो आपने, अ, ये समझ लिया कि के-, जो है, अ, thermodynamics क्या है, बेसिकली केमिकल thermodynamics क्या है। लेकिन जब भी हम किसी भी प्रोसेस की बात करेंगे तो कोई ना कोई एक System होना चाहिए, ठीक है। जैसे केमिस्ट्री में आप केमिकल रिएक्शंस में कहते हो तो भाई एक रिएक्टेंट होता है और दूसरा प्रोडक्ट होता है, तो कोई ना कोई तो एक System है जहाँ से स्टार्ट कर रहे हो रिएक्टेंट। तो केमिकल thermodynamics में हम उन चीजों को, केमिकल thermodynamics में जो भी स्टडी हम करते हैं वो विद रेस्पेक्ट टू System करते हैं, ठीक है। अब देखो ये System क्या है। अगर हम System की बात करें तो System यूनिवर्स का कोई भी पार्ट, जैसे सपोज करो यहाँ पे हमने एक गिलास रख दी, ये गिलास रख दी और इस गिलास में हमने थोड़ा सा पानी रख दिया, और हम ये चाहते हैं कि अगर यहाँ बर्नर लगाएँ और ये कितना हीट हो, कितने देर में हो, ठीक है। यहाँ पे पानी के जगह आप बहुत सारी और भी चीजें रख के गर्म कर सकते हो, उससे हम हीट कैपेसिटी निकाल सकते हैं कि कितना अमाउंट कितना टेम्परेचर रेज कर रहा है कितने टाइम में, ठीक है। तो हम ये थोड़ा सा आपको बताना चाह रहे हैं कि अगर हम केवल केवल इस ग्लास या उसके अंदर रखे हुए पानी के बारे में स्टडी करना चाहते हैं तो ये ग्लास हमारा क्या है, System है। इसके अगल बगल हम भी खड़े होंगे, हमको भी थोड़ी बहुत, अ, गर्मी महसूस होगी क्योंकि बर्नर जल रहा है। प्लस ये इस, इस बर्नर की फ्लेम से बहुत सारी चीजें जो कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है वो भी इन्वायरमेंट में जा रही है, तो वो भी टेम्परेचर रेज करती है क्योंकि वो गर्म ग-, अ, गैसेस होती हैं। तो System के अलावा जो भी चीजें होंगी हम उसे कहेंगे सराउंडिंग। तो सबसे पहले आप समझ लो System क्या है। System जो मैटर ऑफ इंटरेस्ट है, ठीक है, जिसे हम कंसीडर करते हैं या जिसके बारे में हम इंटरेस्ट रखते हैं और जिसकी एनालिसिस करना चाहते हैं, उसे हम कहते हैं System, ठीक है। अब देखो इस System के बारे में अगर हम कुछ चीज जानना चाह रहे हैं तो उन, उन जिन चीजों से हम इसके बारे में जानना चाहते हैं उसे कहते हैं वेरिएबल्स। और ये वेरिएबल्स बेसिकली thermodynamics में मेनली होते हैं temperature, pressure, volume, enthalpy etcetera.
नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है कि System के अलावा जितनी भी चीजें होती हैं उन्हें हम कहते हैं सराउंडिंग। अब देखो, जैसे अभी यही गिलास की बात कर रहे थे, तो हम यहाँ पे हमने बीकर रखा है और इस बीकर में हमने ये पानी फिल कर रखा है। तो अब अगर हम इसकी एनालिसिस करना चाहते हैं तो ये System है, इसके आसपास सारी चीजें जैसे हम हैं, टेबल, ब्रेंच, बर्नर, कुछ भी है, ठीक है, कोई पर्सन, प्लेस, कुछ भी है, जो भी चीजें हैं सारा क्या है, सराउंडिंग है। जैसे सपोज करो कि ये ग्लास अगर दिल्ली में किसी लेबोरेटरी में रखा है तो अमेरिका या फिर इससे दूर की चीजें, सब कुछ धरती पे जो भी चीजें हैं वो एवरीथिंग क्या है इसके लिए यूनिवर्स, सॉरी सराउंडिंग है, ठीक है। और System और सराउंडिंग को जब भी मिला देते हैं तो ये बनाता है यूनिवर्स, ठीक है। तो System क्या है, मैटर ऑफ इंटरेस्ट है, जिस चीज के बारे में हम एनालिसिस करना चाहते हैं, और सराउंडिंग क्या है, रेस्ट ऑल। नेक्स्ट, आगे बढ़ने से पहले अब हम ये देखेंगे कि जो हमारा System है thermodynamics में, जो हम System लेते हैं वो बेसिकली कितने तरीके के होते हैं। तो देखो, System तीन तरीके के होते हैं, आइसोलेटेड, क्लोज और ओपन। अब यहाँ पे देखो, ध्यान देने वाली बात है कि ये सब कुछ हमारे डेली लाइफ से आता है, कहीं से भी हम जो साइंस डेवलप करते हैं वो अलग से नहीं आती। जैसे अगर हम एक बॉटल की बात करें, ठीक है, देखो तो बॉटल डेली लाइफ में हमारे तीन, तीन फॉर्मेट में हम देखते हैं। एक ऐसी बॉटल जो ऊपर से उसका ढक्कन खुला हुआ हो, अगर इसका ढक्कन खुला हुआ है तो इसके अंदर जो मैटर रखा है, सपोज करो पानी फिल कर दो और इस, इसको आप सनलाइट में, सनलाइट में प्लेस कर दो, क्या होगा कि आप देखोगे कि थोड़ी देर बाद इसमें जो वाटर का लेवल है वो घटता चला जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से मैटर का लॉस होगा, प्लस यहाँ से आप इसको क्या दे रहे हो, एनर्जी। तो जो ओपन System होगा, ये ओपन System, ओपन System में एनर्जी और मैटर दोनों का एक्सचेंज होगा, ठीक है। नेक्स्ट, इसके अलावा नेक्स्ट हमारे पास जो System आता है वो क्लोज System है। क्लोज System की बात करते हैं। देखो, अगर सपोज करो कि इसी बॉटल पे आपने कैप लगा दिया, ये हमारे पास बॉटल थी ये, और इस पे हमने कैप लगा दिया, जैसे कोल्ड ड्रिंक की बॉटल आप समझ लो। अब कोल्ड ड्रिंक की बॉटल को देखते हैं तो ढक्कन लगा हुआ होता है, जब इस पे कैप लगा हुआ है तो आप इसको फ्रिज में रख दो, फ्रिज में रख दोगे तो ये क्या हो गई, ठंडा हो गई, या एनर्जी का आदान प्रदान हो रहा है, ठीक है। इसको आप सनलाइट में रख दो या बाहर निकालो, ये गर्म हो जाती है। लेकिन इसमें भरा हुआ मटेरियल, अगर वन लीटर आपने वन लीटर कोका कोला की बाटल खरीदी है कोक की, तो ये वन लीटर ही रहता है, ठीक है। तो हम यहाँ से कहेंगे कि मैटर का एक्सचेंज ऐसे System में नहीं होता है, बट एनर्जी का एक्सचेंज होता है। And now the third system is isolated. ये जो आइसोलेटेड System है ये बेसिकली हमारे डेली लाइफ का थर्मस बॉटल होता है। अब परफेक्टली आइसोलेटेड तो थर्मस बॉटल होता नहीं, लेकिन फिर भी ये काफी हद तक आइसोलेटेड है। देखो आइसोलेशन करने के लिए इसके बीच में एक लेयर बना दी जाती है, ठीक है। दो लेयर की ये बॉटल होती है और बीच में ये थर्माकोल भर दिया जाता है। जब थर्माकोल भर दिया जाता है तो यहाँ से यहाँ तक जो एनर्जी का एक्सचेंज है वो नहीं हो पाता। प्लस अगर इस पे कैप लगा है तो इसके अंदर जो भी मैटर है, मैटर का भी एक्सचेंज नहीं होगा, ठीक है। तो neither energy not matter exchange in this process. तो आइसोलेटेड में ना तो एनर्जी और ना ही मैटर का एक्सचेंज होता है। नेक्स्ट आते हैं, अब हमने System के बारे में पढ़ लिया। तो देखो कुछ ही, किसी भी System की एनालिसिस करनी है तो उस System को कुछ प्रॉपर्टीज के बेसिस पे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम प्रॉपर्टीज ऑफ System की बात करेंगे, प्रॉपर्टीज ऑफ System. और ये System की प्रॉपर्टीज बेसिकली दो तरीके की होती हैं, Extensive और Intensive. यहाँ पे नोट में हमने आपको बताया कि System को एक और तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? Homogeneous system and heterogeneous system. Homogeneous, homo word का मतलब होता है सेम और जीनियस का मतलब थ्रू आउट, ठीक है। अगर थ्रू आउट कोई मटेरियल सेम है, जैसे अगर हम एयर की बात करें तो एयर क्या है? मिक्सचर है, इसमें नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, सी ओ टू, ये गैसेस क्या है? मिक्सचर है, ठीक है। लेकिन अगर हम डिस्टिल वाटर की बात करें या प्योर वाटर की बात करें तो प्योर वाटर केवल केवल एच टू ओ से मिलके बना होता है, अगर इसमें मिनरल्स और कुछ भी ऐड नहीं है तो, ठीक है, आयंस केवल एच टू होगा तो ये प्योर होगा, तो प्योर होमोजीनियस होगा। होमोजीनियस का मतलब इसमें केवल एक ही तरह का कंटेंट है, और हेट्रोजीनियस का मतलब इसमें मोर देन वन कंटेंट है, ठीक है, और यूनिफॉर्म नहीं होगा ये। नेक्स्ट है प्रॉपर्टीज, और ये प्रॉपर्टीज बेसिकली दो तरीके की हैं, Extensive and Intensive. अब देखते हैं कि इन प्रॉपर्टीज को कैसे डिफाइन करते हैं।
देखो यहाँ पे थोड़ा सा आपको लर्निंग का ट्रिक मैं बता देता हूँ। यहाँ पे इक्स लिखा है, यहाँ पे इन लिखा है। तो सबसे पहले इन से आपको इंडिपेंडेंट लिख देना है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, इंडिपेंडेंट ऑन मास। ऐसी प्रॉपर्टीज जो मास पे डिपेंड नहीं करती हैं उन्हें हम कहते हैं इंटेंसिव प्रॉपर्टी, और जो मास पे डिपेंड करती हैं उसे कहते हैं Extensive properties, ठीक है। Depend on amount of substance मतलब मास बेसिकली, तो ये अमाउंट ऑफ सब्सटेंस पे डिपेंड करती हैं और ये अमाउंट ऑफ सब्सटेंस पे डिपेंड नहीं करती। एग्जाम्पल लेते हैं, देखो मास तो किसी भी ऑब्जेक्ट का मास तो इटसेल्फ डिपेंड करेगा। वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम मास पे डिपेंड करता है। जैसे अगर हम एक लीटर वाटर लें तो कितना स्पेस लेगा, दो लीटर वाटर लें तो कितना स्पेस लेगा। आपको पता है कि वाटर की डेंसिटी वन है, इसका मतलब ये वन के जी है और ये टू के जी है, ठीक है। लेंथ, अब देखो कोई ऑब्जेक्ट है या कोई रॉड है, इस रॉड की अगर जितनी भी लेंथ लेते हो आप, इतना लेंथ, उसका मास, थोड़ा लेंथ और बढ़ाओगे मास बढ़ता जाएगा। एनर्जी मास पे डिपेंड करती है, E equals to M C square, energy mass पे डिपेंड करेगी। Heat capacity, size etcetera. Next example बात करते हैं इंटेंसिव प्रॉपर्टीज की। देखो टेम्परेचर, अगर हम यहाँ पे एक रूम ले लें इस तरीके से और इस रूम में दो पार्टीशन कर दें, सपोज करो इनिशियली इस रूम का टेम्परेचर टी था और जैसे ही आपने दो पार्टीशन किया, ये पार्टीशन ए और पार्टीशन बी, तो क्या इधर का टेम्परेचर टी नहीं रहेगा और इधर का टेम्परेचर टी नहीं रहेगा, ए और बी का पार्टीशन कर देने के बाद भी दोनों का टेम्परेचर टी ही रहेगा। तो ऐसी प्रॉपर्टीज जो मास पे डिपेंड नहीं करती। टेम्परेचर, प्रेशर, यहाँ भी लगने वाला प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, यहाँ भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा। डेंसिटी, देखो एयर की डेंसिटी जो इस रूम में होगी, यहाँ भी एयर की डेंसिटी वही होगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि मास भी डिवाइड हो रहा है तो वॉल्यूम भी डिवाइड हो रहा है। Viscosity, surface tension, refractive index, specific heat, ये सारी चीजें। अब देखो वहाँ पे हमने हीट कैपेसिटी बोली थी, यहाँ पे स्पेसिफिक हीट बोला है, तो ये ध्यान रखना है, स्पेसिफिक हीट जो है heat capacity divided by mass होता है, ठीक है। अब कुछ प्रॉपर्टीज है कि Extensive और Intensive properties जो है वो आपस में किस तरीके से रिलेट करती हैं, इनको हम थोड़ा सा देखेंगे। देखो जो, अ, हम ये कह सकते हैं कि जो Extensive properties है आर एडिटिव एंड सब्सट्रैक्टिव।
Extensive प्रॉपर्टी उनको हम जोड़ सकते हैं, घटा सकते हैं। जैसे तीन लीटर दो लीटर जोड़ दिया फाइव लीटर आ गया। Ratio of two extensive properties may lead to intensive properties. अगर दो Extensive properties को डिवाइड कर दो, जैसे मास को वॉल्यूम से डिवाइड कर दें तो डेंसिटी आ जाती है, और डेंसिटी क्या है? Intensive properties. तो ये ध्यान रखना है आपको कि ratio of two extensive property may leads to intensive property. Next देखो, वॉल्यूम एक्सटेंसिव है, एरिया एक्सटेंसिव है, डिवाइड कर दिया तो लेंथ आता है, लेंथ क्या है? एक्सटेंसिव है, इसीलिए यहाँ पे वर्ड यूज किया था हमने मे लीड्स टू, ये ध्यान रखना, ठीक है। सर्टेनली हमने नहीं बोला है। The ratio of extensive and intensive properties are extensive. अब एक Extensive प्रॉपर्टी ले लो, दूसरा इंटेंसिव प्रॉपर्टी ले लो, और इनका अगर रेशियो निकालते हो जैसे मास अपान डेंसिटी, तो ये क्या करता है? ये गिव राइज करता है वॉल्यूम को, और वॉल्यूम क्या एक्सटेंसिव। तो यहाँ से भी आप निकाल सकते हो। ये कई एग्जाम्स में इवन आईआईटीज वगैरह में पूछा गया है। Next, multiplication of extensive and intensive properties are extensive. देखो मास है, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, डेंसिटी अभी आपने पढ़ा कि इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, वॉल्यूम Extensive प्रॉपर्टी है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आएगा? मास। मास क्या है? Extensive प्रॉपर्टी, ठीक है। इसी तरीके से अभी हमने molar heat capacity, heat capacity और मोल मतलब मास कंटेंट की बात की, तो अगर यहाँ पे भी आप मल्टीप्लाई करते हो Extensive प्रॉपर्टी या स्पेसिफिक हीट इनटू मास, तो ये क्या आएगा? इंटेंसिव प्रॉपर्टी आएगा, ठीक है। देखो हीट कैपेसिटी निकालते हो, मास से मल्टीप्लाई कर दो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, तो सेम रेशियो आएगा। ये एक्सटेंसिव है, ये इंटेंसिव है, ये एक्सटेंसिव है, ये एक्सटेंसिव है, ये इंटेंसिव है, और ये आता है आपका एक्सटेंसिव। तो इस तरीके से भी आप अपने से रिलेशन बना सकते हो, ठीक है।